पंजाब हर्याना हाई कोट के एडवोकेट मोहिंदर सिंग जोशी ने बताया कि अगर प्रशासन चाहे तो डेरा परमुग गुरमेत रामरहिम सिंग को पैरोल दी जा सकती है क्योंकि रामरहिम के एक साल की सजा पूरी हो चुकी है अगर देखो आफ्ट कंवेक्शन ते संठेंस तो बाद एक साल तो बाद प्रिजट्र इंटिलडल पर रिलीजिंग उन पैरोल सब्जेक्ट तो सेटन रिस्टिक्शन सब्जेक्ट तो सैटिस्टिक अफ डिस्टिक अडिस्टिक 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 अडिस्टि इना अखलातन देविच डिस्टिक एर्मिस्टेशन मेरे ख्याल विच एना रिस्क नहीं लए वहीं जोशी ना आरूप लगाए कि साधवी यौँ शोशन मामले में गुर्मीत रामरहिम सिंग को पंचकुला सीबियाई अदालत से दोशी ठहरा जाने को लेकर एक साल हो गया है लेकिन साइटी अभी तक पंचकुला हिंसा मामले में गुर्मीत रामरहिम सिंग को नामजद नहीं कर पाई पबलिक वहिकल्द भी फुके कैसी और कमर्शल प्रापर्टियां दा हो थे हाफ़ड चौक दे नेड़े पंचकुले बहुत नकसान हो गया अजे तक किसे नो कोई मामजद नहीं मिलिया सरकार नो इस मामजद नो कंट्रोल कर ली जगा के सरकार ने आप बैल मुझे मार दी अंदर आउन दी जा देती पहलना दा उननो जुडिशल कोर्ट कमपलेक्स दे नजदी कहना काठो होन देता एक सो चतारी दा ओर्डर गल्ट पास करके उननो परमिट किता हो थे काठो होन दा उस तो बाद फिर बहुत सारा नकसान होया ते दूजे पासे जड़े चाली रहीं पैरूल पर बाहर आता है